गाइस, मेरा नाम है दीप्तनु, आप सभी देख रहे हो आप ही के चैनल diptanushil को। दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे Facebook के दो नया अपडेट को लेके। तो पहला अपडेट हर एक क्रिएटर लोगों के लिए और स्पेशली एडवर्टाइजर लोगों के लिए काफ़ी किफ़ायती होने वाला है, बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। दोस्तों इतने दिनों तक जो भी एडवर्टाइजर या फिर जो भी क्रिएटर अपने कोई भी पेज के पोस्ट को, स्पेशली इमेज पोस्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, उसको बूस्ट करते थे, तो उस इमेज पे अगर टैक्स का पार्ट 20% से ज़्यादा रहता था, उस केस पे एड क्वालिटी पे इशू आता था और एड जो है वो अंडर रिव्यू जाने के बाद बहुत सारे केसेस पे डिसअप्रूव हो जाता था और एड क्वालिटी रैंक भी बहुत नीचे होता था। मगर अब Facebook ने अपने एड क्वालिटी पे बहुत ही ज़्यादा चेंजेस किया है। यहाँ पे Facebook का कहना है अब से इमेज पे जो भी टैक्स आप लोग लिखते हो उसका जो मेजरमेंट है पहले कि 20% से कम होना था वो हटा दिया है। तो आप चाहो तो ज़्यादा टैक्स भी डाल सकते हो, उससे आपके एड क्वालिटी चेक पे Facebook कोई भी पेनाल्टी नहीं देगा, आपका एड जो है वो अप्रूव हो जाएगा। उससे आप आपके इमेज पे जितना भी टैक्स लिखना चाहते हो लिख के यूज़ कर सकते हो। मगर फिर भी यहाँ पे Facebook का और एक बात है कि जितना ज़्यादा कम टैक्स यूज़ करोगे अपने इमेज को बूस्ट करने से पहले, मतलब पैसा दे के एड रन करने से पहले, उतना ही आपको जो है Facebook का एड रैंक और क्वालिटी बेटर मिलेगा, ऑप्टिमाइजेशन अच्छा होगा, एड रैंकिंग अच्छा होगा, ये Facebook का फिर भी कहना है। मगर अब से Facebook ने जो रूल्स पहले था कि 20% से ज़्यादा आप टैक्स नहीं यूज़ कर सकते हो इमेज पे, वो बिल्कुल हटा दिया है। बढ़ता हो अगले अपडेट के तरफ। वो अपडेट है ग्रुप जो है हेल्थ ग्रुप। हेल्थ ग्रुप को लेके बहुत सारे जनों के मन में बहुत सारे कंफ्यूजन भी हो रहा है इस अपडेट के बाद से। यहाँ पे कहा गया है Facebook के तरफ से हम लोग हेल्थ वाले जो भी ग्रुप होगा उसको रिकमेंडेशन पे नहीं भेजेंगे। अब रिकमेंडेशन क्या है ये आप लोगों को पता है, Facebook का एल्गोरिदम है। Facebook का एल्गोरिदम जो नए नए लोगों के पास आपके ग्रुप को, आपके पेज को, आपके प्रोफाइल को लेके जाता है, तो वो जो रिकमेंडेशन पे नए लोगों के पास जाता था इतने दिन ग्रुप, वो हेल्थ रिलेटेड ग्रुप अब से नहीं जाएगा। ये Facebook ने इसलिए किया है ताकि लोगों को सिर्फ हेल्थ से जुड़े ऑथोरिटेटिव, जो ऑथोरिटेटिव ग्रुप्स होगा उसी को लोग फाइंड आउट करके जाए लोगों के पास, ऐसी कोई भी ग्रुप ना जाए जिससे कि मिस इंफॉर्मेशन फैले।
इसी वजह से रिकमेंडेशन पे ग्रुप को जाने के लिए Facebook ने अब से पाबंदी लगा दिया है। तो अगर आपके पास हेल्थ ग्रुप है तो वहाँ पे वो ग्रुप रिकमेंडेशन पे नहीं जाएगा। इसके मतलब ये नहीं कि Facebook आने वाले टाइम पे हेल्थ वाले ग्रुप को बंद कर देगा, क्लोज कर देगा। आप फिर भी उस ग्रुप को लेके बढ़ सकते हो, मगर उस ग्रुप को रिकमेंडेशन पे नहीं जाएगा, तो उससे आपका ग्रुप का जो ऑर्गेनिक ग्रोथ है उस पर थोड़ा सा रुकावट आएगा। फिर भी आप लोग उसी ग्रुप को लेके काम करके उस ग्रुप को भी ऑर्गेनिकली ग्रो कर सकते हो। उसके लिए आपको आपके ग्रुप को अपने जो भी पेजेस होंगे उस पर शेयर करना पड़ेगा, या फिर डिफरेंट डिफरेंट जो सोशल प्लेटफॉर्म है वहाँ पे शेयर करना पड़ेगा और वहाँ से ट्रैफिक को अपने ग्रुप पे लाना पड़ेगा, क्योंकि Facebook खुद से आपके ग्रुप को प्रमोट नहीं करेगा। और अब बात आता है कि ज़्यादा पानी पियो, ऐसा एडवाइस अगर किसी ग्रुप में दिया जाता है तो ये भी हेल्थ से रिलेटेड है, मगर कोई वायोलेशन नहीं कर रहे, तो इस पे क्या दिक्कत है? तो Facebook का यही कहना है कि हम सिर्फ और सिर्फ चाहते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड लोगों को अवेयरनेस जो भी जाए Facebook प्लेटफॉर्म से वो जेन्युइन जाए, ऑथेंटिक जाए, लोगों को कोई भी मिसगाइड नहीं हो। तो ऐसे कंटेंट पे मुझे नहीं लगता आने वाले टाइम पे Facebook कोई रिकमेंडेशन करने में दिक्कत करेगा। दिक्कत होगा जहाँ पे आप लोग कोई भी हेल्थ प्रोडक्ट को सेल करने की कोशिश करोगे ग्रुप के अंदर, जैसे कि आपने ये मेडिसिन ले लिया तो आपका जो वज़न है वो दो दिन में 80 किलो से 60 किलो हो जाएगा। तो ये सारे जो फैलाया जाता है ग्रुप में, वो सारे ग्रुप, वो सारे हेल्थ रिलेटेड ग्रुप में पाबंदी लग जाएगा। तो देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या होता है। बस आज के इस वीडियो पे ये दो अपडेट आप लोगों को पहुंचाना था। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पर नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना, ताकि ऐसी वीडियो आने वाले टाइम पे सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम करो दोस्तों। बाय।